Hello friends, welcome back to my YouTube channel study with team Banaras. आज की वीडियो में बात करने वाले हैं bihar 7th phase शिक्षक भर्ती 2023 के जीके जीएस से रिलेटेड क्वेश्चन को। तो आप लोग भी इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर 21 नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए करा है, बिहार में सबसे ठंडा वाला जिला है। ऑप्शन ए यहाँ पे करा है Kishanganj, option B Kaimur, option C Gaya, option D Muzaffarpur. तो देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी गया। ओके, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अब यहाँ पे देखिए 22 नंबर का क्वेश्चन है। 22 नंबर का क्वेश्चन करा है, बिहार में सबसे बड़ा नगर है। ऑप्शन ए यहाँ पे करा Bhagalpur, option B Darbhanga, option C Madhubani, option D Patna. तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी पटना। तो बिहार में सबसे बड़ा नगर है पटना, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 23 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे करा है, मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ है। ऑप्शन नंबर ए करा है बौद्ध मठ, ऑप्शन बी देवदूतों की भूमि, ऑप्शन सी हरियाली का प्रदेश, ऑप्शन डी आर्य प्रदेश। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए बौद्ध मठ। तो या, तो यहाँ पर मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ है बौद्ध मठ। ओके, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखिए 24 नंबर का क्वेश्चन है। 24 नंबर का क्वेश्चन करा है, बिहार में नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ। ऑप्शन ए यहाँ पे करा है 6 फरवरी 1921, बी करा है 6 फरवरी 1929, ऑप्शन सी करा है 15 अप्रैल 1930, ऑप्शन डी करा है 7 अप्रैल 1934। देखिए जो बिहार में नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ था वह हुआ था 15 अप्रैल 1930 में। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखिए 25 नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कर रहा है कि बिहार का पृथक प्रांत के रूप में गठन की मांग प्रस्तुत की गई। ओके, यहाँ पर ऑप्शन ए करा है अठारह सौ छियानवे ईस्वी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छः ईस्वी, ऑप्शन सी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी, ऑप्शन डी यहाँ पे करा 1936 ईस्वी। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी 1906। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखिए 26 नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए करा है बिहार का मुगल साम्राज्य के प्रांत के रूप में गठन हुआ। ऑप्शन ए करा है 1504 ईस्वी, ऑप्शन बी 1540 ईस्वी, ऑप्शन सी 1580 ईस्वी, ऑप्शन डी 1600 ईस्वी। तो देखिए यहाँ पे बिहार का मुगल साम्राज्य के प्रांत के रूप में गठन हुआ था वह हुआ था 1580 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 27 नंबर का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन देखिए करा बिहार विधान सभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं।
ऑप्शन ए यहाँ पे देखिए करा है दो सौ चालीस, ऑप्शन बी दो सौ तिरालीस, ऑप्शन सी दो सौ पैंतालीस, ऑप्शन डी दो सौ छियालीस। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी दो सौ तिरालीस। ओके, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए ट्वेंटी एट नंबर का क्वेश्चन है। ट्वेंटी एट नंबर का क्वेश्चन करा है बिहार से लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं। ऑप्शन ए करा है बीस, ऑप्शन बी पच्चीस, ऑप्शन सी तीस, ऑप्शन डी करा है चालीस। तो देखिए जो बिहार से लोकसभा के लिए पूरे चालीस सदस्य चुने जाते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए ट्वेंटी नाइन नंबर का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन देखिए करा है पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई। ऑप्शन ए यहाँ पे करा उन्नीस सौ सोलह, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सत्रह, ऑप्शन सी उन्नीस सौ अट्ठारह और ऑप्शन डी यहाँ पे करा उन्नीस सौ इक्कीस। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सोलह। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए थर्टीन नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए करा है बिहार में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं। ऑप्शन ए यहाँ पे करा है बारह, ऑप्शन बी चौदह, ऑप्शन सी पंद्रह, ऑप्शन डी सोलह। तो देखिए यहाँ पे जो बिहार में राज्यसभा की सीटें होती हैं वो सोलह होती हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखिए थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है। तो थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन करा है झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ। ऑप्शन ए यहाँ पे करा है पंद्रह नवंबर दो हज़ार, ऑप्शन बी पच्चीस नवंबर दो हज़ार एक, ऑप्शन सी तेईस नवंबर दो हज़ार दो, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए है पंद्रह नवंबर दो हज़ार। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखिए थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन देखिए करा है बिहार और उड़ीसा का विभाजन हुआ। ऑप्शन ए यहाँ पे देखिए करा है उन्नीस सौ बत्तीस, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छत्तीस, ऑप्शन सी उन्नीस सौ सैंतीस, ऑप्शन डी उन्नीस सौ अड़तीस। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ छत्तीस। तो बिहार और उड़ीसा का जो विभाजन हुआ वह उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में हुआ था। ओके, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखिए थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए करा है बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे। ऑप्शन ए यहाँ पे करा है Jayaprakash Narayan, option B Subhash Chandra Bose, option C Satyabhakt, option D इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे वह थे जयप्रकाश नारायण। तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए थर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए करा है बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक थे। ऑप्शन ए यहाँ पे करा Babuji Prasad, option B Babu Gopal, option C Babu Maheshwar Prasad, option D Babu Ram Prasad. तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है option number C Babu Maheshwar Prasad. Okay, तो बिहारी के संस्थापक थे बाबू माहेश्वर प्रसाद, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए अब यहाँ देखिए थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन देखिए करा बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ? ऑप्शन ए यहाँ पे देखिए करा Haripura, option B Ramgarh, option C Gaya, option D Patna. तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी गया। तो बिहार में गया स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था। ओके, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। यहाँ देखिए थर्टी सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन देखिए करा है बिहार में किसान सभा के स्थापना किनके द्वारा की गई? ऑप्शन ए करा Sahajanand Saraswati, option B Jayaprakash Narayan, option C Swami Agnivesh, option D इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है option number A Sahajanand Saraswati. Okay, तो बिहार में सहजानंद सरस्वती द्वारा किसान सभा की स्थापना किया गया था। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए थर्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन देखिए करा है बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन इस सन में हुआ। ऑप्शन ए करा फरवरी 1931, ऑप्शन बी जनवरी 1933, ऑप्शन सी मार्च 1929, ऑप्शन डी अप्रैल 1922। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी मार्च 1929। तो बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन हुआ है मार्च 1929 में। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ देखिए थर्टी एट नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए करा बिहार बंगाल से कब पृथक हुआ? ऑप्शन ए यहाँ पे करा 1911, ऑप्शन बी 1912, ऑप्शन सी 1813, ऑप्शन डी 1814। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ देखिए थर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन देखिए करा है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बिहार के नेता थे। ऑप्शन ए यहाँ पे देखिए करा है मौलवी अहमदुल्लाह, बी करा है कुंवर सिंह, सी तात्या टोपे, डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बिहार के नेता थे वह थे कुंवर सिंह। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए अब यहाँ पे फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए करा है पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया था। ऑप्शन ए करा शेर शाह ने, ऑप्शन बी हुमायूं ने, option C Ibrahim Lodi, option D इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो पटना को प्रांतीय राजधानी बनाए थे वह थे शेर शाह ने। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो इस तरीके से आज के वीडियो में इतना ही। कैसा लगा आपको आज का वीडियो? वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा और हमारे channel study with team Banaras को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।